नमस्कार आप सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने चानल एस्ट्रो मित्रम में इस वीडियो में दिखाई गई उप्योग की गई अथवा प्रकाशित की गई सामगरे एस्ट्रो मित्रम के साथ पंजी कृत संबंधित लेखक जेतुशी से संबंधित है इस वीडियो को केबल देखने के लिए यूट्यूब से एक्सेस किया जा सकता है और इसे पुना किसी भी मध्यम से प्रकाशित या वित्रित करने के समस्ता दिकार एस्ट्रो मित्रम के अधीन है अब जानते हैं व्रिश लगन में ग्रहों का असर राशी चक्र की दूसरी राशी व्रिश है आपकी कुंडिली के लगन भाव में ये राशी है तो आपका लगन व्रिश कहलाता है आपके लगन के साथ प्रथम भाव में जो भी ग्रह बैठता है वह आपके लगन को प्रभावित करता है आपके जीवन में जो कुछ भी हो रहा है वह कहीं लगन में बैठे हुए ग्रहों का प्रभाव तो नहीं है विशव लगन में लगनस्थ सूर्य इस लगन में सूर्य कारक ग्रह एवं चतुर्थेश होता है लगन भाव में सूर्य अपने शत्रू शुक्र की राशी में स्थित होकर शुब फल में कमी करता है माता पिता से इन्हें सामानी सुख मिलता है, सरकारिक शेत्र भी इनके लिए सामानी रहता है सप्तम भाव पर सूर्य की द्रिष्टी होने से जीवन साथी से मतभेद, डामपत्य जीवन में तनाव वा कश्ट होता है यह द्वेपतनी योग भी बनाता है रोजगार में आयस्थिर्ता एवं साजेदारों से परिशानियों का सामना करना होता है इस लगन में प्रथम भाव में सूर्य होने से कम उम्र में ही बाल गिरने लगते है व्रिशब लगन में लगनस्थ चंद्र चंद्रमा इस लगन में अकारक होता है लेकिन सम ग्रह की राशी में होने से यह सामान्य रूप से उत्तम फल देने वाला होता है लगनस्थ चंद्र के प्रभाव से मनोबल एवं आत्मबल बना रहता है भाई बंधों से सहयोग एवं सुख प्राप्त होता है मौनी में मिठास एवं मधुर्ता रहती है चंद्रमा अपनी पूर्ण दृष्टी से सप्तम भाव को देखता है चंद्रमा की दृष्टी जीवन साथी के संदर्भ में उत्तम परिणाम दायक होती है जीवन साथी सुन्दर और आकरशक होता है वेवाहिक जीवन सामानी रूप से सुखमय होता है आर्थिक इस्थिती अच्छी रहती है वृषब लगन की कुंडिली में मंगल सप्तमेश एवं द्वादशेश होता है यह इस लगन में सम होता है प्रथम भाव में उपस्थित मंगल आकरशक और सुन्दर शरीर प्रदान करता है इसके प्रभाव से व्यक्तित्व गौरवपूर्ण होता है आत्म विश्वास भरपूर रहता है इस लगन में मंगल सप्तमेश और द्वादशेश होने से साजेदारों से एवं रोजगार में लाब होता है देश विदेश की यात्राओं का भी योग बनता रहा है लगन में इस्थित मंगल की द्रिष्टी चतुर्थ भाव पर रहती है परिनामतह भूमी, भवन, वाहन एवं माता के सुख में कमी आती है सप्तम भाव से द्रिष्टी संबंध होने के कारण विवाह में विलंब होता है इन्हें संतान एवं पतनी के कारण कश्ट होता है चोट लगने एवं रक्त विकार की संभावना रहती है इन्हें कर्ज की स्थिती का भी सामना करना होता है व्रिषब लगन में लगनास्थ बुध बुध व्रिषब लगन की कुंडली में कारक ग्रह होता है यहे इस लगन में दुतियेश और पंचमेश होकर शुभ परिणाम दायक होता है प्रथम भाव में इस्थित बुध बुधिमान एवं धनवान बनाता है इन्हें कारोबार में अच्छी सफलता मिलती है लगनस्थ बुध विनोधी व्यक्तित्व प्रदान करता है ऐसा व्यक्ति जीवन को आनंद और उल्लास के साथ जीने की इच्छा रखता है इन्हें सरकारी पक्ष से अनुकूलता प्राप्त होती है जीवन साथी के संदर्व में भी ये बुध मंगलकारी होता है लगनस्थ बुध सुंदर और बुधिमान जीवन साथी प्रदान करता है कारोबार एवं रोजगार में लाभ दिलाता है साजिदारी खूब फलती है विर्शब लगन में लगनस्थ गुरू गुरू विर्शब लगन में अकारक होता है और अश्टम एवं एकदश भाव का स्वामी होता है शत्रू ग्रह की राशी में स्थित गुरू मंदा फल देता है विक्ति को स्वास्थ सम्बंधी परिशानियों का सामना करना होता है आजीविका के विशह में परिशानियों का सामना करना होता है इन्हें मानसिक परिशानियों का भी सामना करना होता है परिश्रम के अनुपात में लाभ नहीं मिल पाता है लगन में बैठा गुरू पंचम, सप्तम एवं नवम भाव को देखता है गुरू की दृष्टी के कारण व्यक्ति का भाग्य मंदा रहता है गुरू इनके ज्यान, संतान एवं धर्म को प्रभावित करता है सप्तम भाव गुरू की दृष्टी में होने से व्यवाहिक जीवन में जीवन साथी से अनुकूल संबंध नहीं रहता व्रशब लगन में लगनस्थ शुक्र शुक्र व्रशब लगन की कुंडली में लगनेश वा शष्ठेश होता है शुक्र लगनस्थ होकर व्यक्ति को सुन्दर और आकर्शक बनाता है यह व्यक्ति को आत्मबल एवं आत्मविश्वास प्रदान करता है शश्ठेश, शुक्र, रोग और व्याधियां देता है शुक्र की दशा के समय स्वास्थ में उतार चड़ाव होता रहता है प्रथम भाव में इस्थित शुक्र सप्तम भाव को देखता है जिससे भोतिक सुक की प्राप्ति होती है वेवाहिक जीवन प्रेमपूर्ण होता है, रोजगार में उत्तमता रहती है, साज हिदारों एवं मित्रों से सहीयोग मिलता है व्रिशब लगन में लगनस्त शनी, व्रिशब लगन की कुंडली में शनी नवम एवं दशम भाव का स्वामी होता है यह राशी शनी के मित्र की राशी है, इस राशी में शनी कारक ग्रह होता है, लगन में व्रिशब राशी में बैठा शनी व्यक्ति को अत्यधिक परिश्रमी और कारिकुशल बनाता है शारेरिक रूप से ताकत्वर और पुष्ट बनाता है सरकारी पक्ष से एवं पिता से सहयोग एवं लाभ प्रदान करता है प्रथम भाव में स्थित शनी की द्रिष्टी तरतिय सप्तम एवं दशम भाव पर रहती है इनका भाग्योदय जन्मिस्थान से दूर जाकर होता है ससुराल पक्ष से लाभ एवं सम्मान प्राप्त होता है जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होता है शनी की द्रिष्टी से विवाह में विलंब होता है एवं भाई बेहनों से सहयोग नहीं मिल पाता है व्रशब लगन में लगनस्थ राहू, राहू व्रशब लगन की कुंडली में प्रतम भाव में स्थित होने से राहू के गोचरकाल में स्वास्थ संबंधी परेशानियों का सामना करना होता है, राहू कारियों में बाधा डालता है और अवरोध पैदा करता है, लगनस्थ रा गृषव लगन की कुंडली में लगन भाव में स्थित के तु व्यक्ति को अलप शिक्षित और लालची बनाता है, साथ ही परिष्रमी और करमठ भी बनाता है, ये अपनी महनत और लगन से असंभव कारी को भी संभव कर लेती हैं, परिष्रमी होने के बावजूद इनमें साह की कमी रहती है स्वतंत्र विचार से किसी काम को पूरा करना इन के लिए कठिन होता है।